महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस व्यापार एवं उद्योग सेल के नवनियुक्त अध्यक्ष अतुल कोटेचा को यहां तिलक भवन में आयोजित एक कार्यक्रम में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने पदभार ग्रहण कराया।
इस अवसर पर अपने संबोधन में पटोले ने उम्मीद जताई कि पदभार संभालने के बाद कोटेचा उद्योजकों और व्यापारियों की समस्याओं को सुलझाने में जुट जाएंगे। उन्होंने कोटेचा को राज्य का दौरा कर व्यापार उद्योग जगत की समस्याओं से रूबरू होने की सलाह दी। इससे व्यापारी वर्ग की समस्याओं को विस्तार से जानने का मौका मिलेगा और पार्टी फोरम पर उनके समाधान के लिए त्वरित प्रयास की प्रक्रिया शुरू होगी। पटोले ने नागपुर में उद्योजकों और व्यापारियों का एक सम्मेलन आयोजित करने पर भी जोर दिया। पदग्रहण के पश्चात आभार व्यक्त करते हुए कोटेचा ने कहा कि पार्टी ने जो जिम्मेदारी सौंपी है उसको निभाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ूंगा। सबकी उम्मीदों पर खरा उतरने का भरसक प्रयास करूंगा। उद्योजकों और व्यापारियों की लंबे अरसे से चली आ रही रोजमर्रा की कई समस्याओं से एक व्यापारी होने के नाते मैं पूरी तरह वाकिफ हूँ। पार्टी ने एक प्लेटफॉर्म दिया है, अपनी क्षमता का भरपूर इस्तेमाल कर इनके निवारण का प्रयास करूंगा। पदग्रहण के अवसर पर प्रमुखता से पूर्व मंत्री अनीस अहमद, विधायक व नागपुर शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विकास ठाकरे, विधायक शिरीष नाइक, प्रदेश महासचिव व उत्तर भारतीय मंच के मुखिया उमाकांत अग्निहोत्री, प्रदेश सचिव राजा तिड़के तथा उमेश डांगे आदि उपस्थित थे।